सब लोगों ने देखा होगा, आज सुबह से आप ही के चैनल चला रहे हैं और पूरे मीडिया और सोशल मीडिया पर है कि कैसे karnataka में एक बड़ा स्कैम फिर से सामने आया है। मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितने लोगों ने इस्तेमाल किया है, लेकिन मैसूर का जो सैंडल सोप गोल गोल आता है, बड़ा ही बढ़िया होता है और बहुत सुगंधित होता है। बचपन से मैंने तो बहुत अच्छे से देखा है और देखा है बहुत लोगों को इस्तेमाल करते हुए। आज भाजपा की ये कृपा रही है karnataka में कि उस संदल के साबुन में भी भ्रष्टाचार की दुर्गंध भर दी गई है। और आपको सिलसिलेवार तरीके से बता देते हैं क्या हुआ है और ये कितना भयावह है karnataka के लिए, जहां पर दो दिन पहले मोदी जी थे, हाथ पकड़ के चल रहे थे येदियुरप्पा जी का, वही येदियुरप्पा जी जिनको corruption के चार्जेस पर घर बिठाया गया था, आज हाथ पकड़ के चल रहे हैं। और वही karnataka जहां पर आज गृह मंत्री अमित शाह जी कुछ Congress के खिलाफ फिर से आग उगलते हुए दिखाई दिए थे। उसी karnataka में भाजपा के एमएलए माडल विरूपक्षप्पा के लड़के प्रशांत माडल, जो एक्चुअली karnataka एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के अधिकारी हैं, वो 40 लाख की bribe, 40 lakh की घूस लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए। और ये घूस ऐसी वैसी घूस नहीं थी, ये किसी फलाने ने ढिमकाने ने नहीं बताया था। इस घूस के बारे में टिप ऑफ देने वाले भी श्रेयस कश्यप थे, जिनका ये टेंडर था, जो टेंडर के थ्रू आ रहे थे, उनसे 81 लाख की डिमांड करी गई थी। ये शायद पहला इंस्टॉलमेंट आया था 40 लाख का, लेकिन बात 40 लाख पे नहीं टिकती है, क्योंकि प-, पिछले 24 घंटे में एमएलए साहब के लड़के, उनके घर, उनके सहयोगियों के यहां से करीब 7 करोड़ 20 लाख रुपए बरामद किए जा चुके हैं अभी तक। ये छोटी मोटी रकम नहीं है। ये टेंडर को लेकर जो हेराफेरी होती है, जिसको पेसीएम सरकार कहा जाता है, ये उनकी असलियत है।